Good morning student. अपने टॉपिक को बीएससी फर्स्ट ईयर, हम अपने टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे। कल हमारा हो गया था जूनोस तक, है ना, संचरण के तरीके के आधार पर, on the basis of mode of transmission, ये हमारा कंप्लीट हो गया था। इसमें तीन चार तरह से ये होता है ट्रांसमिशन। कैसा था? Airborne infection, facial, faecal oral route, sexually transmitted disease, transfusion transmitted infection और जूनोस के द्वारा। ठीक है, अब हमारी जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है रिप्रोडक्शन यानी प्रजनन। अब ये इसमें किस तरह से रिप्रोडक्शन होता है, तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। वायरस में रिप्रोडक्शन के लिए कोशिकाओं पर निर्भर होते हैं। जो वायरस होते हैं ये रिप्रोडक्शन के लिए किस पर? सेल्स पर, है ना, कोशिकाओं पर निर्भर होते हैं। ये वायरल प्रतिकृति के लिए यानी रेप्लिकेशन के लिए आवश्यक एंजाइमों के लिए सांकेतिक शब्दों में बदला नहीं करते, मतलब उनमें चेंज नहीं होते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा है कि एंजाइम जो होते हैं, एंजाइमों को हम अलग-अलग नामों से उनको हम जानते हैं। तो ये इनके जो भी हैं ये क्या होते हैं, ये किसी तरह के एंजाइम किसी कोड को नहीं देते हैं, ठीक है। लेकिन एक पोषी कोशिका, पोषी कोशिका का मतलब क्या हो जाता है, होस्ट सेल के भीतर अधिक वायरल कणों का उत्पादन कर सकते हैं। मतलब क्या हो जाता है इसका कि ये जो होस्ट सेल के लिए अंदर है ना, और बहुत से वायरल पार्टिकल्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं, अब प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं कौन सी होती हैं, ये हम पढ़ चुके हैं कि प्रोकैरियोट्स कौन सी होती हैं, यूकैरियोट्स कौन सी होती हैं, है ना। तो प्रोकैरियोट्स कोशिकाओं में केंद्रक डीएनए विषाणु के लिए प्रतिकृति की साइट होती है। मतलब क्या हुआ इसका कि जो प्रोकैरियोट्स जो सेल होती हैं उनके, उनमें जो केंद्रक होता है, उन केंद्रक में जो डीएनए होता है उनमें वायरस के लिए क्या होती हैं, इनकी रेप्लिकेशन की साइट्स होती हैं। जैसे हालांकि पॉक्स वायरल साइटोप्लाज्म में कोशिका द्रव्य में द्विगुणन करते हैं। जो कौन से वाले विषाणु होते हैं, चेचक के जो विषाणु होते हैं वो साइटोप्लाज्म में रेप्लिकेट सॉरी डुप्लीकेट होते हैं। साइटोप्लाज्म आरएनए विषाणु के लिए प्रतिकृति की साइट भी है जो जंतु कोशिका को संक्रमित करते हैं। मतलब ये क्या करते हैं, ये जो एनिमल सेल्स होती हैं उनको इन्फेक्टेड करते हैं। आगे है replication of viral virus by lytic cycle. अब लाइटिक साइकिल क्या होता है, लाइटिक का मतलब होता है लाइटिक या लयन, इस शब्द का अर्थ होता है टूटना, ठीक है। तो replication of virus by lytic cycle मतलब लाइटिक साइकिल के द्वारा इनमें किस तरह से रेप्लिकेशन होता है। सबसे पहले इसके लगभग चार से पाँच स्टेप दिए हुए हैं। सबसे पहला है एब्जॉर्प्शन यानी अवशोषण। अवशोषण किस तरह से होता है? इसमें पोषी कोशिका के फेस विशिष्ट कोशिकीय अर्थात पूंछ और ग्राही स्थल के बीच अंतःक्रिया शामिल होती है। पूंछ से मतलब क्या हुआ? जो टेल रीजन है और ग्राही स्थल से मतलब हो गया जो इनका रिसेप्टर प्लेस है, जहाँ से ये रिसीव किए जाते हैं, रिसेप्टर होते हैं जहाँ पर, के बीच अंतःक्रिया शामिल है। होस्ट सेल की सतह पर नकारात्मक रूप से आवेशित किए गए कार्बोक्सिलिक ग्रुप और फेज टेल पर प्रोटीन के सकारात्मक रूप से आवेशित किए गए कार्बोक्सिलिक समूहों और फेज टेल टिप पर प्रोटीन के सकारात्मक रूप से आवेशित किए गए एमिनो एसिड द्वारा सुगम होता है, मतलब इजी होता है। टी फेज, टी सम फेज में पुच्छ फाइबर यानी टेल फाइबर का सिरा कोशिका से जुड़ा होता है। जो टी फेज होता है, टी सम फेज होता है, उसका टेल रीजन जो होता है वो फाइबर, उसका जो फाइबर सिरा होता है वो कहाँ से जुड़ा होता है? कोशिका से जुड़ा होता है। कोशिका सतह पर फिर झुकती है और टेल को होस्ट सेल की सतह पर जोड़ देती है या जोड़ने की अनुमति देती है, जिससे अपरिवर्तनीय लगाव हो जाता है, मतलब उसमें कुछ चेंजेस हो जाते हैं। आगे हम इसका स्ट्रक्चर देखें बैक्टीरियोफेज का, तो देखो सबसे पहले तो हमें जो इस स्ट्रक्चर में दिखाई दे रहा है, इस स्ट्रक्चर में सबसे पहले जो हम देखेंगे यहाँ पर ये है हेड। इसके अंदर देखो हेड रीजन चारों ओर से इसमें कवर्ड है। ये क्या बना हुआ है? इसका कोर बना हुआ है, ठीक है। इसके अंदर क्या भरा हुआ है? डीएनए भरा हुआ है। फिर ये बीच में है कॉलर वाला भाग, फिर शीथ और ये नीचे टेल रीजन, टेल रीजन जिसमें टेल फाइबर यहाँ पर लगे हुए हैं, ठीक है। और ये जो नीचे दिख रहा है ब्लैक कलर की लाइन जो आपको दिख रही है, ये क्या है? ये होस्ट सेल है, ठीक है। तो पहला हो गया ये एक नॉर्मल बैक्टीरियोफेज का स्ट्रक्चर। अब ये होस्ट सेल पर जाकर के सेकंड में क्या होगा, बी डायग्राम में हम देखेंगे कि ये जाकर के होस्ट सेल पर ये उससे अटैच हो गया है, ठीक है। और थर्ड डायग्राम में हम देखेंगे कि ये जो इसने क्या किया, यहाँ से ऊपर जो इसके हेड रीजन में डीएनए जो पाया जा रहा था, इसको इसने क्या किया है, यहाँ से इसके होस्ट सेल के अंदर इसमें प्रवेश करा दिया है। यहाँ पर हम देखें तो होस्ट सेल में यहाँ पर ये पहुँचा दिया है। अब जैसे इसका जो डिटेल दिया हुआ है हम उसको देख लेते हैं क्या हो रहा है।
Mechanism of DNA introduction by T E one phage into a host cell. सबसे पहले में क्या हो रहा है? Attachment of phage on the host surface by tail fibre. किससे जुड़ रहा है ये? फेज से जुड़ रहा है। किसके द्वारा? होस्ट सरफेस से जुड़ रहा है, टेल के द्वारा, है ना, जैसा हम फर्स्ट वाले में देख रहे हैं ए वाले डायग्राम में। दूसरे में क्या हो रहा है फिर? Attachment of pins of basal plate on host surface and दूसरे में क्या हो रहा है, इसकी जो बेसल प्लेट है, है ना, वो पिन द्वारा होस्ट सेल से जुड़ रही है। फिर तीसरा हम देखेंगे, तीसरे में क्या हो रहा है, कॉन्ट्रेक्शन ऑफ शीथ, पुशिंग और core and releasing of DNA inside the host. इसने क्या किया, होस्ट के, के अंदर इसको डीएनए को इंसर्ट करा दिया, ठीक है। इस तरह से एक बैक्टीरियोफेज के द्वारा उसका डीएनए इस तरह से होस्ट सेल में प्रवेश कर जाता है, ठीक है। अब जब ये एंटर कर गया तो अब इन्फेक्शन किस तरह से होगा, इसको हम देखते हैं। संक्रमण अवशोषण के बाद कण द्वारा एक एंजाइम स्रावित करता है। अब अवशोषण हो गया, यहाँ तक पहुँच गया, वहाँ पर उसका अवशोषण होगा। इसके बाद क्या होगा, जो पार्टिकल है वो एक एंजाइम के द्वारा सिक्रेट किया जाता है जो होस्ट सेल की भित्ति के प्यूरिन जल को जल अपघटित करता है। इसमें जटिल लिखा है, जटिल नहीं होगा, जल होगा, जल का अपघट, जल अपघटन होता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, सेल की जो वॉल है उसके प्यूरिन को जल अपघटित करता है और एक छिद्र बनाता है, यानी एक पोर बनाता है। फिर टेल की शीथ सिकुड़ती है। फिर उसके बाद क्या होता है, जो टेल है उसकी शीथ में कंट्रैक्शन होता है, सिकुड़ जाती है वो, और पूंछ में मूल को, को पोषी भित्ति में धकेलती है। मतलब जो उसका जो टेल रीजन है वो वहाँ से, जैसे कि हम इस डायग्राम में देख रहे हैं कि इस भाग को वो कहाँ धकेल रहा है, टेल रीजन में धकेल रहा है। कोर के द्वारा डीएनए कहाँ आ रहा है, होस्ट सेल में पहुँच रहा है और पोषी कोशिका में प्रवेश करता है। फेज के खाली प्रोटीन कोशिका के कोशिका को पोषक कहा जाता है, यानी जो जो जगह होगी कौन सी, प्रोटीन की जो सेल होगी उसको क्या कहा जाता है, होस्ट कहा जाता है। जो न्यूक्लिक एसिड निकलने के बाद भी जुड़ा रह सकता है। एक फेज का न्यूक्लिक एसिड प्राप्त करने के बाद जीवाणु कोशिका अन्य फेज के लिए प्रतिरोधी बन जाती है या रेसिस्टेंस हो जाती है, ठीक है। इसके बाद आता है इसका डायग्राम, ये पूरी साइकिल कैसे होगी कंप्लीट, इसको हम देखें। अब सबसे पहले ये डायग्राम है lytic life cycle of bacteriophage. यदि हम यहाँ ऊपर से स्टार्ट करते हैं, जैसे कि पहला हम इसको ले लेते हैं, ठीक है, ये वाला डायग्राम हमने लिया। अब इसमें क्या क्या है, बैक्टीरियोफेज, अंदर बैक्टीरियम है और इसके ऊपर ये क्या है, एक बैक्टीरिया की पूरी सेल है, ठीक है, इसके ऊपर ये बैक्टीरियोफेज बना हुआ है। अब क्या होगा, ये बैक्टीरियम है, अब आगे ये बैक्टीरिया एम्प्टी प्रोटीन कोट, अब ये खाली है, इसके डीएनए फेज देखो डीएनए अलग हो गया इसका ये, और ये कैसा है, एम्प्टी है यानी खाली है, ठीक है। अब यहाँ क्या होगा, बैक्टीरियल डीएनए, अब यहाँ से ये जो फेज डीएनए है ये आगे आकर के यहाँ पे फेज डीएनए ये है, ये फेज डीएनए। अब ये एंजाइम सिंथेसिस हो रहा है यहाँ पर, ये एंजाइम है, है ना, ये बैक्टीरियल डीएनए है जो क्या हो रहा है, डिग्रेडेट हो रहे हैं, और ये डीएनए है जो कि कैसा हो गया है, टूट गया है ना, डिग्रेडेट हो गया है। आगे फिर प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है इसमें यहाँ पर। अब ये कंपोनेंट ऑफ the coat, अभी क्या बन रहे हैं, कोट बन रहे हैं, किसके, इसके कंपोनेंट बने हुए हैं कोट के। आगे जाके ये क्या बना ले रहा है, फिर जीनोम सिंथेसिस हो रहा है यहाँ पर। अब जीनोम क्या होता है, प्रोटीन जो जीनोम क्या होते हैं, जो जीन के हैप्लोइड सेट होते हैं उनको हम जीनोम कहते हैं। अब यहाँ आगे जा कर के यहाँ पर वायरल डीएनए है इसमें और जीनोम का सिंथेसिस हो रहा है। आगे क्या हुआ, मैच्योर जीनोम बन गए। ये पहले जीनोम का सिंथेसिस होने के बाद में क्या बन गया यहाँ पे, जो जीनोम थे ये आगे जा कर के मैच्योर हो गए और wrapped in the protein coat. अब इनके चारों ओर इस तरह से जो हमको हेक्सागोनल जो स्ट्रक्चर दिख रहा है वो क्या है, इसका रैप्ड हो गए उससे, प्रोटीन का कोट है वो, जिससे जीनोम इनके बैक्टीरियोफेज के जीनोम कवर्ड हो गए, ठीक है। आगे जाके क्या हो रहा है, lysis of bacterial cell and release of virions. अब इसका क्या होगा, बैक्टीरियल सेल, ये जो पूरी बैक्टीरियल सेल थी है ना, इसका लाइसिस होगा यानी ये टूटेगी, and cell the cell and release the of virion. और ये क्या करेगी, ये जो अंदर विरियन है, है ना, विरियन जो बने हुए हैं इनको क्या करेगी, इनको रिलीज कर देगी। और ये रिलीज होके आकर आगे जाकर के कहाँ आएंगे, ये बैक्टीरियम से आकर के जुड़ जाएंगे। इसी तरह से ये साइकिल चलता रहता है। तो ये है इसका लाइटिक साइकिल ऑफ बैक्टीरियोफेज। अब आगे हम देखेंगे Next, synthesis of phage components in host cell, मतलब पोषी कोशिका में फेज घटकों का संश्लेषण। यानी क्या समझ में आ रहा है कि जो फेज हैं, है ना, होस्ट सेल के जो फेज हैं, इनका सिंथेसिस किस तरह से होता है, किन फैक्टर्स से, किन घटकों के द्वारा इनका सिंथेसिस होता है। जीवाणु कोशिका में प्रवेश करने पर फेज न्यूक्लिक एसिड जीवाणु प्रोटीन संश्लेषण को दबा देता है और फेज कण यानी फेज के जो पार्टिकल हैं उसके प्रोटीन को सिंथेसिस कर देता है। फेज का डीएनए अर्ध रूढ़िवादी प्रक्रिया दोहराते हैं, यानी सेमी कंजर्वेटिव प्रोसेस को रिपीट करते हैं। अधिकांश डीएनए अपने स्वयं के संश्लेषण के लिए टेम्पलेट के रूप में कार्य करते हैं। क्या करते हैं डीएनए? अपने खुद का ही टेम्पलेट बना लेते हैं और वायरल विशिष्ट एमआरएनए के संश्लेषण के लिए टेम्पलेट के रूप में कार्य करते हैं। नवनिर्मित एमआरएनए यानी जो नया एमआरएनए बना है, अवस्था कण के प्रोटीन आवरण बनाने के लिए प्रोटीन को संश्लेषित करने के लिए पोषी कोशिका का मार्गदर्शन करता है। फेज न्यूक्लिक एसिड की प्रतिकृति यानी कॉपीज के अंत में एक प्रोटीन तथा अवस्था लाइसोजाइम को संश्लेषित किया जाता है। इसके बाद हमारी थर्ड स्टेप है जिसको मैं अगले वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए टेक केयर, thank you.